नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं मैट्रिक रिजल्ट 2022। रिजल्ट फिर से होगा जारी, कम नंबर वालों का नंबर बढ़ेगा। Bihar board tenth scrutiny form 2022 matric revaluation यानी रीचेकिंग ऑनलाइन। कब से आपको जो है फॉर्म भरना है, कब तक डेट है, क्या फ़ी लगेगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में देखें। दोस्तों, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Bihar board matric scrutiny form 2022 date. छात्र केवल ऑनलाइन मोड में ही आपको उत्तर पुस्तिकाओं की जांच या कुल आवेदन कर सकते हैं। सिर्फ आपको ऑनलाइन ही फॉर्म अप्लाई करना है, ऑफलाइन नहीं करना होता है। बिहार में मैट्रिक कक्षा टेंथ की रिटेकिंग स्क्रूटनी और रिटोटलिंग 2022 के लिए जो है महत्वपूर्ण है। ये देख सकते हैं आप, bihar board 10th scrutiny 2022 apply online form है 10 अप्रैल 2022। 10 अप्रैल 2022 आप याद रखेंगे। लास्ट डेट जो है 17 अप्रैल 2022। अप्लीकेशन फ़ी है आपका सत्तर रुपया पर सब्जेक्ट। यदि आप एक सब्जेक्ट में जो है बढ़ाना चाहते हैं या एक सब्जेक्ट में आपका जो है कम नंबर आ गया है जिससे आप मतलब फेल दिख रहा है, तो उसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट है आपका online B S B dot in. Bihar board 10th application form online 2022। Document क्या लगेगा इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। देखिए, डॉक्यूमेंट जो आपका लगेगा रीचेकिंग के लिए Aadhaar card, Bihar board 10th roll number, school ID, bihar board 10th result PDF जो आपको रिजल्ट निकाले होंगे, photo, signature, subject details in which rechecking is required, subject details भी चाहिए। तो आपको हम बता दें कि बी एस बी मैट्रिक जो आपका फॉर्म अप्लाई करना होगा वो bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर भी जो है आप साइट ओपन करके आप जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।